राष्ट्रीय लोकदल के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष शाहिद सिद्दीकी ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर अपने इस्तीफे की जानकारी देते हुए उन्होंने लिखा, मैंने अपना त्यागपत्र राष्ट्रीय लोकदल के अध्यक्ष माननीय जयंत चौधरी को भेज दिया है। मैं खामोशी से देश के लोकतांत्रिक ढांचे को समाप्त होते नहीं देख सकता। आज जब भारत के संविधान और लोकतांत्रिक ढांचा खतरे में है, खामोश रहना पाप है। मैं जयंत जी का आभारी हूं, पर भारी मन से आरएलडी से दूरी बनाने के लिए मजबूर हूं। भारत की एकता, अखंडता, विकास और भाईचारा सर्वप्रिय है। इसे बचाना हर नागरिक की जिम्मेदारी और धर्म है। धन्यवाद। शाहिद सिद्दीकी 2002 से 2008 तक उत्तर प्रदेश से राज्यसभा सांसद रहे हैं। वह एक पत्रकार हैं और नई दिल्ली से प्रकाशित उर्दू साप्ताहिक नई दुनिया के मुख्य संपादक भी हैं। राष्ट्रीय लोक दल ने यूपी में 2022 का विधानसभा चुनाव समाजवादी पार्टी के साथ मिलकर लड़ा था। पार्टी ने 33 सीटों पर अपने उम्मीदवार खड़े किए थे। उसके नौ उम्मीदवार जीतने में सफल रहे थे। हालांकि लोकसभा चुनाव से ठीक पहले आरएलडी बीजेपी की अगुवाई वाले एनडीए में शामिल हो गया है।